Hello everyone, welcome to Anjana Singh kitchen. आज हम बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनाने जा रहे हैं, तो चलिए बना लेते हैं।
तो आज हम बहुत ही healthy soup बनाने जा रहे हैं जो weight loss soup है। तो इसको हम carrot से बनाएँगे, इससे मेटाबॉलिज्म सही रहता है और ये विटामिन ए इसमें मिलता है जो आँखों के लिए फ़ायदेमंद होता है, आँखों की रोशनी बहुत अच्छी कर देता है। तो ये देखिए हमने 250 ग्राम गाजर को छील के धो के ले लिया है और हमने पाँच पीस ले लिया है गार्लिक, एक इंच का टुकड़ा लिया है जिंजर और एक अनियन लिया है मीडियम साइज़ का। बस इतना ही हमको इसमें डालना है, बाकी और कुछ भी नहीं डलेगा, थोड़े मसाले पड़ेंगे। तो पहले हम इसे कुकर में बॉयल कर लेते हैं। तो अब carrot को हम डाल देंगे इसमें कुकर में और एक बड़ा कप पानी डालेंगे। ये बड़ा मग है, इससे हम पानी डालेंगे डूबने तक। तो ये देखिए carrot हमारा डूब गया है अच्छे से, बस इतना हमको डालना है। अब हम इसमें देखिए सारे अनियन, जिंजर और गार्लिक डाल देंगे। तो पहले गार्लिक डालेंगे, फिर जिंजर, फिर अनियन, और दो विसिल आने तक हम इसे पका लेंगे। अब इसे बंद कर देंगे और इसे गैस पे चढ़ा देंगे। दो विसिल आने के बाद इसे हम गैस बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा करके देखिए विसिल आ गया। अब इसे हम बंद कर देंगे गैस को और ठंडा करके इसे खोल लेंगे। तो अब ये कुकर ठंडा हो गया, इसे खोल लेते हैं और स्टॉक इसका छान लेते हैं। देखिए ये हमने स्टॉक अलग कर लिया और carrot को अलग कर लिया। अब इसे हम ठंडा करके पीस लेंगे। एक टिप हम आपको बता दें कि मिक्सी में कभी भी गर्म चीज़ न पीसें, नहीं तो ढक्कन खुल जाएगा और हम जल सकते हैं। इसका विशेष ध्यान दीजिए कि कुछ भी गर्म चीज़ पीसना है तो उसे ठंडा करके पीसें। और ये देखिए हमारा प्योरी बन के तैयार हो गया है, बहुत ही अच्छा प्योरी बना है। तो हम इसे नहीं छान रहे हैं क्योंकि प्योरी बहुत अच्छा बन गया है। यदि आप में लम्स हो तो आप इसे छान लीजिए। तो अब इसे हम स्टॉक को पैन में डाल देंगे और इसमें प्योरी भी डाल देंगे। जब दोनों खौलने लगेगा फिर हम इसमें मसाले मिलाएँगे। तो अब देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और हल्का हल्का उबाला आना शुरू हो गया है। तो अब इस स्टेज में हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो पहले हम हाफ़ टी स्पून सफ़ेद नमक डालें और ये वन फोर्थ टी स्पून काला नमक डालें और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च कूट के डालें और हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून चाट मसाला। बस मसाले हमारे इतने ही इसमें पड़ेंगे। इससे काफ़ी टैंगी, काफ़ी चटपटा टेस्ट आ जाता है। अब इसमें हम थोड़ा सा नींबू का जूस डालेंगे, दो टेबल स्पून, जिससे ये मीठेपन और खट्टेपन को बैलेंस करेगा और जूस को और टेस्टी बना देगा और पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होता है नींबू। तो ये हम weight loss soup बना रहे हैं तो इसे ज़रूर डालिए नींबू। अब हम आधा चम्मच बटर डाल देंगे ये टेस्ट भी इन्हेंस करता है और इसमें शाइनिंग भी आ जाती है। अब हमारा soup बन के तैयार हो गया है, इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, ये soup बहुत ही healthy है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इससे ब्रेन भी बहुत तेज़ होता है और ब्लड भी बनता है। तो ये carrot किसी भी रूप में खाइए आप, बहुत फ़ायदेमंद है। यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करिए, लाइक करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि हमारे वीडियो और नोटिफिकेशंस मिलते।